ये बंदे को जो थप्पड़ पड़े हैं, तुम्हें क्या लगता है किस तरीके से इस बंदे की लाइफ में चेंज आएगा? पूरे इंडिया में ये वीडियो वायरल हो रहा है, पूरा इंडिया देख चुका है इस बंदे को थप्पड़ पड़ते हुए। पूरे इंडिया के सामने वो बंदा अभी शर्मिंदा फील कर रहा होगा, इतनी गंदी डिसरिस्पेक्ट फील कर रहा होगा कि इसको इतनी भीड़ के सामने थप्पड़ पड़े। इस बात की समझने की कोशिश करना, अगर किसी को तुम मुक्का मारो ना, you do that to hurt someone, पर अगर तुम किसी को थप्पड़ मारते हो, you do that to disrespect someone. I won't be surprised अगर ये एक दरिंदा बन जाए।
सवाल जो मैं पूछूं तभी तो मैं इंसान हूँ।
22 slaps, हाँ, the Lucknow girl काफी फेमस हो गई है। पर क्या देखा है मैंने, तुम सब लोगों ने देखा होगा ये वीडियो। मैंने क्या देखा है, पहले मैं वहां से शुरू करता हूँ, ठीक है। एक बंदा है, स्पीडिंग कर रहा है कार की, जैसे कि बाकी लोग भी कर रहे थे उस रोड पे, सब लोग रेड लाइट भी ब्रेक कर रहे थे, बट वहां पर एक लड़की चलते आती है और जैसे ही वो बंदा देखता है उस लड़की को, ऑब्वियसली वो रोक लेता है उसी समय car, comes to a sudden halt. वो लड़की उसको बाहर निकालती है और फिर ऑब्वियसली उसको बाईस थप्पड़ मारती है। मैंने गिने नहीं कितने थप्पड़, बट अपेरेंटली बाईस हैं वो। और पता चल रहा है ये लड़की जो है काफी रेज में है, किसी और चीज़ का गुस्सा किसी और चीज़ पे निकाल रही है। बॉयफ्रेंड से लड़ाई करके आई हो या फिर गर्लफ्रेंड से, हू नोस, अपनी जॉब पे कोई पंगा हुआ हो बॉस से, या घर पे कोई पंगा, I don't know, not here to जज, बट वो उसको मारती है सबके सामने और ये बंदा कुछ नहीं कर पाता। अगर ये अकेला होता, I don't know ये क्या करता, उसको मारता नहीं मारता, और एक अगर ये मारता उसको तो ऑब्वियसली वो बंदी उसी समय ढेर हो जाती, बट वो अलग टॉपिक है। और यहाँ पर जितने भी लोग हैं वो देख रहे हैं और इस बंदे को पता है अगर वो उस पर हाथ उठाएगा हर एक चीज़ लोग भुला देंगे और शायद भीड़ इस बंदे को मारना शुरू हो जाएगी, तो उन्होंने लड़की पर हाथ कैसे उठाया। इस चीज़ का फायदा उठाती है वो लड़की, वो उसको मारती रहती है। इनफैक्ट एक बंदा भी आता है बीच में इंटरवीन करने, उस पर भी हाथ उठाती है और यहाँ पर वीडियो खत्म हो जाता है। बीच में उसका फोन भी तोड़ देती है वो, और वो एक ड्राइवर आदमी है, सोशो इकोनॉमिक स्टेटस उसका बंदे का इतना है नहीं है और उसके लिए फोन उसकी बड़ी चीज़ है, वो भी उसको तोड़ देती है। बट देयर वी गो, ये है पूरा वीडियो, बहुत वायरल हो रहा है। अब I have heard कि ट्विटर पे दो गुटों में लोग बट गए हैं। एक वो कह रहे हैं कि ये जो चीज़ है बहुत गलत हुई है, और मैं उन लोगों में से एक हूँ कि हाँ इस लड़की ने जो किया बिल्कुल सरासर गलत है और ये बहुत ऑब्वियस चीज़ है, ये एविडेंट है। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि this is been blown out of proportion, कि इतनी बड़ी चीज़ भी नहीं हुई, लड़का स्पीडिंग कर रहा था, उसके साथ जो हुआ इतना गलत भी नहीं हुआ। तो यहाँ पर मैं बस इतनी सी बात बोलूंगा, स्पीडिंग करना, रेड लाइट ब्रेक करना, ये ट्रैफिक रूल को ब्रेक करना हुआ ना। तो ट्रैफिक पुलिस यहाँ पर दे उसको स्पीडिंग टिकट, दे उसको रेड लाइट ब्रेक करने की टिकट, समझ आती है। बट ये कब से हो गया कि अगर तुम ट्रैफिक रूल ब्रेक करोगे तो तुम्हें बाईस थप्पड़ मारे जाएंगे वहाँ पे। मतलब हमारी कंट्री और वो उन पिछड़ी हुई कंट्रियों में क्या डिफरेंस हुआ जो हम बोलते हैं कि यार वहाँ सऊदी अरेबिया और ये जो भी कंट्रीज हैं मिडिल ईस्टर्न, वहाँ पर सौ कोड़े मारे जाते हैं तुम्हें पूरी दुनिया के सामने अगर तुम कोई छोटी मोटी गलती भी कर दो। हमारा इंडिया तो बहुत प्रोग्रेसिव है ना, तो यहाँ पर ये हरकतें क्या हो रही हैं भाई? कोई स्पीडिंग करता है तो उसका ये रिजल्ट होना चाहिए क्या? और पता है इंडिया में कितने ज्यादा hit and run केस होते हैं, और उसका भी रीजन यही है। अगर तुम किसी बंदे को ठोक दो ना, यहाँ पर तो उसने ठोका नहीं उस लड़की को, पर अगर तुम किसी बंदे को ठोक दो सड़क पे, किसी को मार दो, अगर तुम एक अच्छे इंसान हो तुम उसकी हेल्प भी करने के लिए रोकोगे ना गाड़ी उसको बचाने के लिए, तो वहां पर भीड़ तुम्हें मार देगी। और this is one of the biggest reasons कि इंडिया में इतने ज्यादा hit and run case होते हैं। शायद हम काफी सारे लोगों की रोड पे जान बचा लेते अगर ये जो भीड़ वाली मेंटालिटी है ना कि हाँ किसी ने कोई गलती कर दी रोड पे तो उसको मारो पकड़ के। यहाँ पर उस बंदे ने गलती करी भी नहीं है। जस्ट बाय the way, अगर तुम सीसीटीवी फुटेज देखो, वो बंदा आ रहा था बहुत तेज, नो डाउट वो स्पीडिंग कर रहा था, वो चीज गलत है, बट उसने गाड़ी रोक ली, उसने नहीं मारा उस बंदी को, उस बंदी को टच भी नहीं हुआ वो, इस वजह से उसको थप्पड़ पड़े इतने सारे। अगली बार से तुम्हें क्या लगता है वो गाड़ी रोकेगा क्या? अगली बार तुम्हें क्या लगता है अगर वो किसी को मार भी दे, ठोक भी दे, वो गाड़ी रोकेगा क्या? नहीं रोकेगा। This is because we are supporting this kind of behaviour कि हाँ कोई रोड पे गलत करता है तो उसको मारो। चलो ये तो हो गया पूरा केस क्या था। अब इसके तीन बहुत गंदे रेपरकशंस हैं, बहुत गंदे इफेक्ट्स हैं जो हो सकते हैं। इस बात को समझने की कोशिश करना। सबसे पहला और जो सबसे घटिया इफेक्ट है वो ये है, इमेजिन ये बंदे को जो थप्पड़ पड़े हैं, तुम्हें क्या लगता है किस तरीके से इस बंदे की लाइफ में चेंज आएगा? I won't be surprised अगर ये एक दरिंदा बन जाए। ऐसे ही कुछ केसेस होते हैं जिसकी वजह से लोग अपनी लाइफ में रेज डेवलप कर लेते हैं, अपने अंदर हेट डेवलप कर लेते हैं अगेंस्ट अ सर्टन समवन। हो सकता है ये बंदा लड़कियों के खिलाफ जनरली ही एक गंदी हेट डेवलप कर ले कि इसको इतनी भीड़ के सामने थप्पड़ पड़े, इस बात की समझने की कोशिश करना। अगर किसी को तुम मुक्का मारो ना, you do that to hurt someone, पर अगर तुम किसी को थप्पड़ मारते हो, you do that to disrespect someone. और इतने सारे लोगों के सामने डिसरिस्पेक्ट, और not just वहां पर जो लोग मौजूद थे, वो सिर्फ भीड़ नहीं जो वहां पर थी, पूरे इंडिया में ये वीडियो वायरल हो रहा है, पूरा इंडिया देख चुका है इस बंदे को थप्पड़ पड़ते हुए, पूरे इंडिया के सामने वो बंदा अभी शर्मिंदा फील कर रहा होगा, इतनी गंदी डिसरिस्पेक्ट फील कर रहा होगा। ये बंदा कैसे डेवलप होएगा अपनी लेटर स्टेजेस में? I don't know अगर तुम्हें याद है कि नहीं, निर्भया जो केस था, it shook the whole of India and the whole of world as well. 2012 में ये चीज हुई थी। का मेन परपेट्रेटर था Ram Singh. He was known to hate women, और उसके लाइफ में जो भी इंस्टेंसेस हुए होंगे जिसकी वजह से ही हेटेड वुमेन और ही कमिटेड अ हीनियस क्राइम। उसने बाद में सुसाइड कर लिया या उसका मर्डर हो गया जेल में, I don't know. No doubt उसको बहुत गंदी पनिशमेंट मिलनी चाहिए थी, but this is the kind of processes that lead someone to commit such heinous crimes. इस बात को समझने की कोशिश करो। मुझे याद है बचपन में मुझे काफी सारे टीचर्स ने थप्पड़ मारे, बट एक टीचर का मैं कभी थप्पड़ नहीं भूलूंगा क्योंकि उसने मुझे बिना बात पे थप्पड़ मारा था। मेरी हिंदी की टीचर थी वो, और मुझे उसकी शक्ल आज तक याद है। अगर आज भी वो मेरे सामने आ जाए मैं शायद उसको गंदी सुना दूंगा, बट हेयर्स द थिंग, तब मैं बच्चा था, ये बंदा ग्रोन अप है। I can not even imagine the kind of rage जो इसके अंदर डेवलप हो रही होगी अभी, जो गुस्सा और जो हेट इसके अंदर डेवलप हो रही होगी। सेकंड जो बहुत गंदा इफेक्ट है इस चीज का वो ये है कि लोगों का ना रियल इश्यूज है ना जो फेमिनिज्म के, उससे दिमाग उठ जाता है जब ऐसी कोई हरकत होती है और फेमिनिस्ट उठ के बोलते नहीं है इसके खिलाफ। I consider myself a feminist और मैं मानता हूँ पूरी दुनिया को फेमिनिस्ट होना चाहिए, तुम लड़का हो चाहे लड़की, डजंट मैटर। बट फेमिनिस्ट का मतलब ये नहीं है कि लड़की एक ऊंचे पेडेस्टल पे होएगी, लड़का नीचे वाले पे होएगा और इस चीज को अब्यूज करेगी वो लड़की ऐसी हरकतें करके। फेमिनिज्म के जो रियल इश्यूज हैं, इनकम गैप है, representation of women in leadership position है, डाउरी प्रॉब्लम्स हैं, एक्सेट्रा, ये जो सारी प्रॉब्लम्स हैं इनकी अवेयरनेस को रेज करता है फेमिनिज्म, रादर देन ये जो लखनऊ की रोड पे तुम देख रहे हो क्या हो रहा है। Third, last but not the least, अब ये वीडियो वायरल हो गया तो बहुत सारे लोग इसको देख रहे हैं और काफी सारे लड़के फेमिनिस्ट तो क्या ही बनने थे, अब मेनिनिस्ट जरूर बन जाएंगे। बट उन लोगों से मेरी बस इतनी सी अर्ज है कि ये समझो दिस इज नॉट feminism. हाँ, तुम इसको सूडो फेमिनिज्म का लेबल लगा के इसको नजरअंदाज कर सकते हो, but this is not feminism. अगर इसको कोई सपोर्ट कर रहा है, they not feminist. You know, I consider myself a proud feminist और मैं इसके सख्त खिलाफ हूँ। और मैं मानता हूँ कि इस वीडियो को इतना शेयर करो कि हर फेमिनिस्ट के पास ये पहुंचे और वो इसके खिलाफ बोलें, लोगों को अवेयर करें कि this is not real feminism, this is just some bull. I don't know if you agree और disagree with me, let me know in the comments.
सवाल जो मैं पूछूं तभी तो मैं इंसान हूं। दुनिया को मैं जवाब दूं तभी तो मैं भगवान हूं।